How to fix
OnePlus X.
App not responding problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों अगर आपके पास भी एप्लीकेशन है तो ये प्रॉब्लम आपके मोबाइल पे डेफिनेटली एक ना एक दिन क्रिएट होगा, ठीक है। जब भी दोस्तों इस तरीके का कोई भी एरर हमारे मोबाइल पे, हमारे ऐप में, ठीक है, आ जाते हैं, तब दोस्तों कॉम्प्लीटली फ़ोन यहाँ पे लैग करना शुरू हो जाते हैं, ठीक है, हैंग कर जाते हैं फ़ोन और उसको चलाना मुश्किल पड़ जाते हैं। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल पे भी, ठीक है, अगर आपके वन प्लस के जो डिवाइस है उसमें अगर आपको ऐप के अंदर पे इस तरीके का कोई भी एरर दिख जाते हैं तो कैसे आपको सॉल्व करना है, इसके रिलेटेड में मैं आपको इस वीडियो पे सॉल्यूशन दूंगा। आपको एप्लीकेशन पे सॉल्यूशन करना है, सारे साथ मोबाइल पे सॉल्यूशन करना है, तो आपका प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पे डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस तरीके का अगर कोई भी प्रॉब्लम आते हैं तो सबसे पहले आप कर लीजिए मोबाइल को रिस्टार्ट। उसके बाद दोस्तों रिसेंट बटन पे क्लिक करके सारे जो एप्लीकेशंस ओपन हैं उनको क्लोज़ कीजिए। उसके बाद जाइए दोस्तों प्ले स्टोर के अंदर पे और यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको वो एप्लीकेशन सर्च करना है जो ऐप आपके मोबाइल पे एरर कर रहा है, ठीक है। मान लीजिए दोस्तों आपको यहाँ पे Facebook के, ठीक है, जस्ट फॉर एग्जांपल आपको मान लीजिए Facebook में इस तरीके का कोई भी एरर आ जाते हैं तो आप जाइए प्ले स्टोर में सर्च कीजिए उस ऐप को और सिंपल सा एक अपडेट कर देना, ठीक है। ऐप को यहाँ पे अपडेट कर देना और अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको जो है सिंपली बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों आप थोड़ा सा चला के देखिए, ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाते तो आपको जाना है सेटिंग, स्क्रॉल डाउन करना है, ज़्यादा नीचे नहीं जाना है। ऐप्स एंड नोटिफिकेशन को ओपन कीजिए, यहाँ पे सी ऑल ऐप्स पर जाइए, जो भी ऐप में एरर आ रहा है उस ऐप को सर्च कर लीजिए। जैसे कि दोस्तों हम Facebook का एग्जांपल यहाँ पे चला सकते हैं, तो जो एप्लीकेशन पे आपको एरर आ रहा है उस ऐप के स्टोरेज को ओपन करें, क्लियर स्टोरेज में क्लिक करें और ओके का जो बटन है यहाँ पे क्लिक कर दे। इसको क्लिक करते ही दोस्तों ओके दब जाएगा और आपके सारे डेटा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये होने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे बैक कर लेना है, मोबाइल को रिस्टार्ट कर लेना है। पावर बटन पे प्रेस एंड होल्ड करें, रिस्टार्ट हो जाएगा और ऐप को चला के देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बाय एनी चांस अगर आपको दोबारा से प्रॉब्लम आते हैं तो फ़ोन को एक बार सेफ मोड पे रिबूट करके देखिए। उसके लिए पावर बटन पे प्रेस एंड होल्ड करना है। पावर ऑफ के जो बटन दिख रहा है उसमें टैप करके रखना है दो सेकेंड एंड देन ओके कर देना है। जैसे ही ओके होगा आपका मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा, प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। बाय एनी चांस अगर प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो प्ले स्टोर पे जाइए, उस ऐप को सर्च कर लीजिए। सर्च करने के बाद अनइंस्टॉल करके आपको क्या करना है, बैक करना है, सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है, सिस्टम पर क्लिक करना है और मोबाइल सिस्टम को यहाँ पर अपडेट कर देना है। आपके एंड्रॉयड 11 को अपडेट कर देना। अपडेट करने के बाद उस ऐप को जाके दोबारा से री इंस्टॉल कर लीजिए अपने प्ले स्टोर पर जाके, ठीक है। अगर आप ये सॉल्यूशन को कॉम्प्लीट तरीके से फॉलो करते हैं तो आपके प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों मोबाइल पे चेक करें, अगर कोई बैड एप्लीकेशन आया हुआ है तो उस बैड एप्लीकेशन को डिलीट करें। कोई भी अननोन वेबसाइट से ऐप्स को लेना रिस्की है, ठीक है। साथ ही साथ मोबाइल कैश वगैरह आप क्लियर कर सकते हैं। स्टोरेज के ऑप्शन पे जाइए, सेटिंग पर, वहाँ पे आपको क्लीन अप का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, तो वो कर सकते हैं। तो ये सब दोस्तों आपके प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.